तो हम पहुंच गए दीदी के पास तो यहां पर दीदी राखी बांदते हुए अपने भाई को और फिर राखी बांदके हम यहां से चल दिये तो दोस्तों यह वीडियो जो है रक्षा बंधन की है मैं लेट हो चुकी हूँ तो किस तरह से हमने रक्षा बंधन मनाया हूँ और सब कुछ आपको दिखाया है मैंने इस वीडियो में आप सभी ने जरूर बने रहना है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस्त निलम डोगरा तो सभी को रक्षा बंधन की बहुत बहुत बधाई तो यहां पर राखी बांदी है अपने भाई को मेरी ननंद ने और मैं तो गई नहीं हूँ अपने भाई के पास तो सभी को बहुत बहुत बधाई रक्षा बंधन की दीदी ने अपने भाई को राखी बान दी है और यहाँ पर बहुत ही खुशी मनाते हुए दोनों भेन भाई तो राखी जो है बन चुकी है यहाँ पर आखीदी को बान रहे हैं और इसके बाद मुझे राखी बान देंगे दीदी तो अब मुझे राखी बानने लगपड़े हैं और मीठा मुंकराया है दीदी ने सभी का तो हर साल इसी तरह से रक्षा बंधन हर कोई मनाएं सभी के घर में खुशी आए तो हमारी प्यारी प्यारी नंत को बहुत खुश रही बहुत हर साल आए टाइम टू टाइम एक खुश कि अधम आए मारात का जो एड़ांज में एड़ लेटा लिए तुहां परेजी जाँ प्रलोग इसान बहुत हर आए पासीन नाइग रावड़ कर दाए गरना जेदार कर दो बांदी बढ़ी एड़ा बादे बानने लोगए बाद बानने प्राइब भाड़ा है और टो पार बहुत अच्छा लगा बने रहे हैं आप सभी मेरे वीडियो और ब्लॉग में और देखते रहे हैं सारा वीडियो ब्लॉग क्यूंकि में यहां पर दीदी आई हुए थे तो मैं अपने माई के नहीं जा पाई और यहां में और कीदी फोटो खेंची और देखे हमने यहां पर फोटो खेंची और भाई के गड़ नहीं जा पाई इसके बाद में अपनी बेहन के घर गई और मैंने अपनी बेहन को राखी बांदी लब जो मेरी बेहन है इसको मैंने राखी बांदी तो इसने भी मुझे राखी बांदी हर साल हम यहीं इस दिवार को म मैं आठे रहेंगे बहुत अच्छा लगा उर अब मैं पहँच कुक्षा हूँ अपने धर्म भाई के घर मुटकरी साघी process लेडियों प्रौब्लिकी भावि तो तो मों पहँचता है न के दम्हों पतो हो सकते हैं के वावी बैसी पर P你就 मैं रहा यह सब्वर दाल हो और ये चोटी आली भावी है जो मेरे धरम भावी बने हुए उन दोनों की बाईफें हैं तो बहुत ही खुशी है ये बड़ी भावी की बेटी है और यहाँ पर छोटी भावी का बेटा है ये सबी को मैंने राखी बांदी और बहुत ही कुशी के हर शुलास के साथ हमने ये तिवार मनाया तो इनके वहाँ जो है डेरा भी था ये दिखें बाहर डेरा जो भजन के तन होते हैं वो हो रहे है मातावादेवी का डेरा है तो यही है दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आपने जरूर कॉमेंट शेक्सन में लिखना है तो जरूर कॉमेंट करना है और यहाँ पर इस तरह से प्रोग्राम हुआ और इस तरह से हमने राक्षा बंधर मनाया मैं अपने माई के नहीं जा पाई जो मेरे अपने मुस्तके भाई है वो शिमला में है तो वहाँ तक मैं नहीं पहुँच पाई क्योंकि बेटी की छुटी नहीं थी स्कूल से अगर मैं शिमला जाती तो मेरे चार-पांच दिन लगते तो बेटी को छुटी नहीं थी तो इसकरके मैं नहीं जा पाई माई के और यहां पर हमने बहुत सारी मस्ती करी पूब योगो भी में वीडियो में बताऊँगी आपको नेक्स वीडियो में यहां पर डेरे में हमने काफी मस्ती करी डांस करा भजन में और पूब इंजॉय किया हमने बहुत भाईयों ने और जो भी रिष्तेदार आई हुए थे बाकी भी सभी के साथ जो है यहां पर पूब हमने मस्ती करी भजन सुने कितन किया तो यही था दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर कर दिया अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करें दोस्तों ताकि मैं आपके लिए और भी वीडियो ला पाऊं अच्छे से अच्छे कॉंटेंट जो जो था दोस्तों भो मैंने आपको वेडियो में बता दिया किस तरह से मैंने रक्षा बंधन थोड़ी सी लेट हो गई ओ मैं इस वेडियो को एडिट करने के लिए कोई बात नहीं फिर भी आपके बीच में गाई है ये वेडियो और किस तरह से मैंने जोए लिया और कहां कहां में गई थी तो यही है रक्षा बंधन सभी को बहुत-बहुत मुबारक धन्यवाद े हाँ थाँ झाला करे रख शागा का रख्योजफ़ कि पाइन ग। कर दो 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 कर झाल